नमस्कार अनिल जी।
नमस्कार शिरीषा।
केंद्र सरकार हमारे लिए प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के अंडर किसके लिए ये लोन दे रही है और ये लोन के लिए कौन कौन एलिजिबल है सर?
बहुत ही अहम सवाल किया है आपने शिरीषा। ये आज की तारीख में 2023 अगस्त के महीने में हम लोग ये स्टार्ट किए हैं। In fact government of India ने, भारत सरकार ने हर एक अनएम्प्लॉयड यूथ और एक कार्यशाली, मतलब जितनी भी आ, मतलब यूथ है, जनरेशन है, चाहे उनको मतलब आगे पढ़ाई कंटिन्यू करनी है या फिर इमीडिएटली उनको एक एंटरप्रेन्योरशिप का कोई बिजनेस स्टार्ट करना है, तो इन सभी को केंद्र सरकार ने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सपोर्ट देने के लिए PMEGP का गठन किया है।
बनाना।
तो इस स्कीम के तहत आपको लोन दिया जाता है जो एंटरप्रेन्योर अपने स्किल्स के आधार पर और अपने एक्सपीरियंस या अपने नॉलेज के भरोसे पर ये बिजनेस करना चाह रहे हैं, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हो सकता है या फिर सर्विसिंग सेक्टर हो सकता है, तो इस बिजनेस में आपको करने के लिए एक लोन की ज़रूरत और आवश्यकता होती है और वो है एमएसएमई जो मिनिस्ट्री होती है उन्हीं के अंडर में ये लोन दिए जा रहे हैं।
कुछ तो भी।
और मैं आपको सारी रिसर्च मैंने की, सो इस रिसर्च के डिटेल्स मैं अपने दर्शक को देना चाहूँगा। इनफैक्ट इन लोगों को जो लोन दिए जाएंगे तो ये इम्प्लीमेंटेशन होगा इस स्कीम का अंडर KVIC, जो कंप्लीट डिपार्टमेंट है एक, जो इस लोन को डिसबर्सल के लिए और प्रोसेस के लिए देखती है। नाउ यहाँ पे जो भारत सरकार जो लोन दे रही है उस लोन का सारा अमाउंट, जो मैक्सिमम अमाउंट है वो 50 लाख रुपए तक आपको लोन दिए जा सकते हैं।
पचास लाख।
एब्सोल्युटली, प्रोवाइडेड आपका जो लोन का कंप्लीट रिपोर्ट होता है, जिस जिस बिजनेस के लिए आप चाह रहे हैं लेने के लिए, उस सारे डिटेल्स को अगर आप सही तरीके से अगर आप अप्लाई कर रहे हैं देने के बावजूद, उस वक्त आपको ये लोन देने के लिए कंप्लीटली सरकार आपके लिए रेडी बैठी हुई है। क्योंकि इसके लिए बहुत सिंपल प्रोसीजर है, जैसे कि आपको चाहिए पैन कार्ड या Aadhaar card and required documents.
प्रोसीजर क्या है सर एक बार?
अगर आपकी एग्जिस्टिंग बिजनेस है तो आपको डॉक्यूमेंट्स जो एग्जिस्टिंग के लगेंगे, जैसे कि इनकम टैक्स फाइलिंग होने दीजिए या फिर Udyam Aadhaar registration, firm registration, labour licence, ये सारे के सारे मतलब नए लोगों के लिए भी लगेंगे और साथ ही साथ एग्जिस्टिंग कंपनीज के लिए भी लगेंगे। नाउ इसमें आ, सरकार ने तकरीबन 2022 से लेकर के 2026 तक के लिए तेरह हजार पाँच सौ चौवन करोड़ रुपए सरकार ने ईयर मार्क किए हुए हैं डिसबर्सल के लिए PMEGP के तहत। ठीक है, और जिनको ये बिजनेस का लोन लेकर के स्टार्ट करना है, वहाँ पर कुछ नेगेटिव बिजनेस लिस्ट भी है। मतलब मैं जो नाम अभी बताने जा रहा हूँ उन बिजनेसेस को ये लोन नहीं दिए जाएंगे और वो नेगेटिव बिजनेसेस है लाइक सिगरेट मैन्युफैक्चरिंग या बीड़ी मैन्युफैक्चरिंग, साथ ही साथ पान एग्री बिजनेस हो सकता है, पान के जो पत्ते होते हैं, या फिर लिकर मैन्युफैक्चरिंग के लिए होने दीजिए, या फिर मीट जो मैन्युफैक्चर मतलब जो जितने भी मीट प्रोसेसिंग सेंटर्स हैं, उसके साथ साथ ढाबाज होने दिए जो हाईवे रोड पर ढाबे होते हैं या फिर होटल इंडस्ट्री वाले होते हैं, तो उनको ये लोन नहीं दिए जाएंगे। अगर जिनको लोन होना है वो लोग कम्प्लीटली मैन्युफैक्चरिंग अगर बिजनेस करना चाह रहे हैं तो उसकी पूरी नॉलेज होना ज़रूरी होगी, चाहे आपके पास उस बारे में मतलब क्वालिफिकेशन हो या ना हो, मगर एक्सपीरियंस तो होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये एक सीरियस बात होती है और इस सीरियस बात में PMEGP loan एक इतना आसान तरीका है आपके सपने साकार करने के लिए, क्योंकि भारत सरकार चाहती है कि जो भारत की इकोनॉमी है देश भर में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में एक पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बने और वहाँ से और बड़े बड़ी से बड़ी तरक्की करे, क्योंकि सारे कोविड के लॉकडाउन के बाद में सारी दुनिया में देखा गया है कि बहुत सारे कंट्रीज जो है सो नेगेटिव में चले गए, मतलब रिसेशन में चले गए और बहुत ही स्ट्रगल कर रहे हैं इकोनॉमी के वजह से। इंक्लूडिंग चाइना भी अगर आप लेंगे तो बहुत सारी नेगेटिविटी छाई हुई है, बट वेराज इंडियन पॉपुलेशन एक यंग पॉपुलेशन है, क्योंकि हमारे पास जो फिलहाल जो कंप्लीटली 140 प्लस करोड़ जो पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन में तकरीबन 35 से 40 प्रतिशत तक के यंगस्टर्स बहुत हैं, मतलब युवा, जो युवा है, जो युवा है, जो हमारी यूथ के लिए जो प्लान किया गया है ये प्रोग्राम, तो डेफिनेटली इसके वजह से जो सपोर्ट मिलेगा और ये सारे के सारे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और सर्विसेज सेक्टर को मतलब एक सॉलिड सपोर्ट देकर जाएगा। अगर इन केस अगर आपको कोई भी गाइडेंस की ज़रूरत होगी तो डेफिनेटली आप सुमन टीवी को कांटेक्ट भी कर सकते हैं।
कैसे करना पड़ता है सर?
ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही आपने सरीशा, क्योंकि यहाँ जितने भी लोग जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं उन सारे प्रेक्षकों को मैं एक ही विनती करूंगा, स्क्रीन पर जो दिखाई जा रहे हैं नंबर है, आप उस नंबर पर कॉल करिए, आपको सारी जानकारी दी जाएगी। अगर आपको लाइन अगर बिजी आ रही है तो आप कोई भी जो फ़ोन कॉल कर रहे हैं वो व्हाट्सएप पे मैसेज अगर भेज देंगे तो उनको इमीडिएटली कॉल बैक भी किया जाएगा, ताकि आपको सारी जानकारी के साथ आपको वो हेल्प दे सके, आपको वो इन्फॉर्मेशन भी दे सके। अगर किसी को ऑनलाइन में फ़ोन में मुझसे अगर डायरेक्टली बात करनी है, किसी को अगर बात करना है मुझसे, तो आप वह भी अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, आप मेरे से ऑल ऑन कॉल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। और साथ ही साथ इस महीने में सत्ताईस अगस्त को हम ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अगस्त को हम लोग एक ऑनलाइन और एक ऑफलाइन क्लास मतलब दोनों क्लास एक ही दिन एक ही समय पर होगी।
हाँ।
ऑनलाइन और ऑफलाइन के दोनों के ऑप्शन हैं। अगर जो लोग इस क्लास को पर्सनली ऑफलाइन में अटेंड नहीं कर सके तो वो लोग ऑनलाइन में कनेक्ट हो सकते हैं और इसकी सारी जानकारी भी स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर आपको दी जाएगी। नाउ आपको इन केस बिजनेस के अलावा आपके पास कोई कर्जे का लिया हुआ कोई टेंशन है, आप अगर कर्जे में डूबे हुए हैं और इस कर्जे को अगर आप दूर करना चाह रहे हैं और इस कर्जे को ख़त्म करके एक नया कर्जा लेना चाह रहे हैं, या फिर आपको कोई बिजनेस करना है, या फिर आपको कोई नई चीज़ खरीदनी है, या गाड़ी का लोन चाहिए या घर का लोन चाहिए, या फिर आप कोई मॉर्गेज का लोन लेना चाहते हैं या पर्सनल लोन, इन सारे फाइनेंशियल डिसिप्लिन, फाइनेंशियल अवेयरनेस और फाइनेंशियल कंप्लीट लिटरेसी के लिए आपको जानकारी एक क्लास में दी जाएगी। और किसी को अगर
ये पूरा इंफॉर्मेशन आप एक क्लास पे भर देते।
एब्सोल्युटली आपको मिल जाएगी। अगर किसी को कोई पोर्टफोलियो में इन्वेस्टमेंट करना है बट पोर्टफोलियो कैसे बनाना है वो पता नहीं, तो डेफिनेटली आप ये प्रोग्राम के द्वारा, इस नंबर के द्वारा आप कॉल करके सारी चीज़ें जान सकते हैं और क्लास की भी जानकारी आपको देंगे। ट्वेंटी सेवेंथ अगस्त को क्लास रहेगा सवेरे ग्यारह बजे से लेकर के शाम चार बजे तक क्लास चलेगी। सो फुल डे क्लास में आपको कंप्लीट हंड्रेड परसेंट नॉलेज दिया जाएगा। तो जल्द से जल्द आप रजिस्टर कीजिए, आपको सारा लाभ दिया जाएगा।
धन्यवाद अनिल जी।
Welcome Sirisha.